हलो फ्रेंट्स तो आज हम भात करने वाले हैं कि कैसे आपको जो फोन पे के तरफ से एस्प्रेसो का 500 रुपिस का ब्रोकरेज क्यास बैक मिला हुआ है कैसे आप इसे रेडीम कर सकते हैं और एस्प्रेसो क्या है और ये 500 ब्रोकरेज क्या है यह सारी बाते हम इस वीडियो में कभर करने वाले हैं क्या आप इस पैसे को अपने बैंक अगर में ट्रांसफर कर सकते हैं याने यह बाते हम इस वीडियो में कभर करने वाले हैं इस वीडियो को जरूर देखेगा आंते तक देखेगा और साथे साथ चैनल को भी ज़रूर सब्स्क्राइब कीजएगा अगर ये वीडियो आपको यूज़ फूल लगे तो So, let's start the video friends भी ने लेट किये So, आपको आपकी phone pay में ये reward मिला हुआ है Get 500 brokerage cashback from the Espresso सबसे पहले हम जाने थी क्या हिरी Espresso है क्या Espresso जो है एक share khan full service broker है उसी के दौरा founded Espresso है Espresso आपको discount broker service provide कराता है So, discount service ये जो है almost ये trading platform से जहाँ पर लोग investment करते हैं So, अगर आपको एक demand account खोलना है या फिर प्लान कर रहे थे तो इस offer के दौरान आप इसमें demand account खोल सकते हैं क्या होगा कि आपको 500 brokerage cash मिलेगा So, इसका क्या यूज होगा चली हम आगे जानते हैं So, सबसे पहले simply आपको क्या करना होगा कि आपको redeem norm पर click करना होगा ठीक है redeem norm पर आपने click किया तो आपका जो भी browser page है वहाँ पर ये page खोल जाता है इवेन वह आपका chrome हो या फिर jovi हो ठीक है तो उसके बाद जैसा कि आप देख सकते हैं आप लिखा होगा है Zero delivery brokerage 20 per order only when you profit Zero brokerage only loss making trades ठीक है Espresso जो है provide करता है कि अगर आप इसमें investment करते हैं इसके थूरसी investment करते हैं तो अगर आपको profit नहीं होता है तो आपको किसी भी type का brokerage charges pay नहीं करना पड़ेगा लेकिन अगर आपको profit होता है तो वहाँ पर आपको 20 rupees आपको pay करना पड़ेगा as a brokerage charges तो आप जो यहाँ पर फिलाल देख सकते हैं 20 rupees per order only when you get profit तो यह है brokerage charges और आपने जब भी फिलाल देखा 500 rupees वह ही है brokerage brokerage के aspect तो तिल 500 तरक आपको यह 20 rupees pay नहीं करना होगा अगर आप phone pay के थूँ से investment payment account खोलती है तो आप simply आपको करना क्या होगा आगे हम जाते हैं यहाँ पर सिर्फ आपको आपको देख सकते हैं enter mobile number तो यहाँ पर आपको अपना phone number enter कर देना होगा जो भी आपका phone pay में number था ठीक है उस number को आपको यहाँ पर enter कर लेना है और उसके बाद start resume application पर आपको click करना है तो इसके बाद आप एक और page पर redirect होंगे यहाँ पर आपको OTP मांगेगा आपकी उस registered phone number पर OTP को यहाँ पर आपको फिल कर देना है तो इसके बाद continue पर आपको click करना होगा मैं आपको बता तो कि मैं पास already discount broking account है तो मैं multiple brokers के पास अपना demand account नहीं खोलना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बस आपको इतना ही बता रहा हूँ इसके बाद सिर्फ आपको अपना OTP टालना होगा और उसके बाद आपको प्रोसीट करना होगा तो ट्वेंटी रूपेस जो आप देख सकते हैं brokerage चाहिए आपको 500 रूपेस तक पे नहीं करना होगा अगर आप 500 तक पे करते हैं तो वो सारा का सारा आपको cashback आजाता है ठीक है पड़ता है brokerage जब भी आप शेर को बाई करती है तो और जब आप शेर को सेल करेंगे न वहाँ पर आगर आप लौस बीर करते हैं तो फिर आ पो brokerage charges पे नहीं करना होगा ठीचे तो brokerage charges हो है मानुस हो जाएगा या फिर आपके account में वापस आजाता है तो यही था सारा funda of espresso यह भी एक बहुत ही अच्छा discount broker है बहुत ही कम charges यह पे कर रहा है अगर आप trading account खोलना चाहते हैं तो आप espresso के साथ खोल सकते हैं तो आपको यह वीडियो अच्छे लेगी होगी और आप समझ गया होगी कैसे आप phone pay के थ्रू से जो आपको 500 brokerage के hashtag मिला है उसे आप trading कर सकते हैं और कैसे नहीं ठीक है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह मेरा open code था बस इससे मुझे copy करना था और आपर paste करना था अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी होगी तो वीडियो को जड़ो लाइक करें चैनल को भी जड़ो सब्सक्राइब करते हैं और अगर आपको किसी भी टैक के क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं I will must answer your question So thanks for watching this video, Jai Hind!